नमस्कार। Arth Parkash TV की इस खास पेशकश में एक बार फिर से आपका स्वागत है। हम रोज़ाना आपसे मिलते हैं और चंडीगढ़, पंजाब, हरियाणा और अगर कोई देश की बड़ी खबर हो तो वो भी आप तक लेकर आते हैं। लेकिन हमारा मकसद रहता है कि आपको चंडीगढ़ से जुड़ी, पंजाब से जुड़ी और हरियाणा से जुड़ी जो मेन खबरें हैं उनके बारे में आपको बताया जाए। तो आज भी हम शुरुआत करते हैं ट्राई सिटी का खबरनामा। सबसे पहले हम बात करेंगे करतारपुर कॉरिडोर की। आपको याद होगा कि नवंबर 2019 में करतारपुर कॉरिडोर शुरू किया गया था। पाकिस्तान के इलाके में ये ऐतिहासिक गुरुद्वारा है। प्रथम बादशाही श्री गुरु नानक देव जी ने अपने जीवन के अंतिम कई साल जो हैं वो इस स्थान पर गुजारे हैं और एक बहुत ही मुकद्दस जगह ये मानी जाती है और काफ़ी समय से लोग जो थे वो सिर्फ भारतीय तो भारतीय साइड की तरफ से पाकिस्तान की तरफ दूर दूरबीन लगाकर इस गुरुद्वारे को देखा करते थे। लेकिन उसके बाद हालात कुछ बेहतर हुए। पाकिस्तान सरकार ने नवंबर 2019 से करतारपुर के लिए कॉरिडोर बना दिया और वहाँ पर लोगों ने जाना शुरू कर दिया। लेकिन उसके बाद क्या हुआ कि कोरोना की वजह से मार्च 2020 में इस कॉरिडोर को बंद कर दिया गया। तब से ये कॉरिडोर लगातार बंद चला आ रहा है। इसकी वजह से पंजाब के लोगों में काफ़ी उदासी भी है, मायूसी भी है। जो एक उन्हें सुविधा मिली थी वो इस तरह से एक एक चले जाने के बाद उनमें मायूसी थी। लेकिन अब चूँकि हालात बेहतर हो रहे हैं तो लगातार ये मांग उठ रही है कि इस कॉरिडोर को दोबारा से शुरू किया जाए ताकि लोग दर्शन के लिए करतारपुर जा सकें। इसी सिलसिले में आज पंजाब भारतीय जनता पार्टी के नेता प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने पहुंचे और उनसे गुजारिश की कि वो इस मामले में स्वयं दखल दें और जल्दी से जल्दी करतारपुर कॉरिडोर को खुलवाने की कोशिश करें। आज जो bjp का डेलीगेशन गया उसमें जो पंजाब प्रदेश का पंजाब प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अश्विनी शर्मा तो थे ही, इसके साथ साथ हरजीत ग्रेवाल थे, तरुण चुग थे, दुष्यंत गौतम थे, आरपी सिंह थे, तेजिंदर बग्गा थे। इन्होंने आज मुलाकात की है। हरजीत ग्रेवाल का कहना है कि प्रधानमंत्री ने बड़े ध्यान से उनकी बात को सुना है और उन्हें उम्मीद है कि इस बार श्री गुरु नानक देव के प्रकाशोत्सव से पहले पहले उन्हें ये एक शुभ समाचार मिल सकता है। तो उम्मीद करते हैं कि करतारपुर कॉरिडोर फिर से शुरू होगा और ख़ास तौर पे अब जबकि पंजाब के इलेक्शंस बिल्कुल नज़दीक हैं। ये एक बड़ा इमोटिव इशू है जिसको लेकर पार्टियाँ जो हैं वो पूरी तरह से कोशिश करेंगी कि इस इशू को बनाया जाए। तो ऐसे में भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी ये कोशिश होगी कि पंजाब में अपनी पैठ बनाने के लिए उनको लगता है कि ये मुद्दा जो है उनको मदद कर सकता है। तो उम्मीद की जा सकती है कि जल्दी ही करतारपुर कॉरिडोर जो है वो खुलेगा। और अब एक और ख़बर पंजाब से ही है, ये सोनू सूद से जुड़ी हुई खबर है। काफ़ी देर से चर्चा चल रही है कि सोनू सूद राजनीति में आएंगे, कब आएंगे, कैसे आएंगे, इसको लेकर लगातार अटकलें चल रही हैं। हालांकि एक समाज सेवी के तौर पर तो वो अपने आप को अच्छी तरह से स्थापित कर ही चुके हैं। कोरोना काल में जिस तरह से उन्होंने लोगों की मदद की वो सबके सामने है और इसका, इसके लिए उन्हें भरपूर प्रशंसा भी मिली। और अब उनके राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं भी उनकी हैं, उनको लेकर भी बातें चल रही हैं। तो आज मोगा में वो अपने गृह जिले में अपने घर में थे और वहाँ पर उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पहले से ही अटकलें लगाई जा रही थी कि शायद वो कोई बड़ी अनाउंसमेंट करेंगे, पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन करेंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। सिर्फ इतना हुआ है कि उनकी बहन जो कि वहीं पे रहती हैं और जिनका नाम मालविका सूद सच्चर है, उन्होंने राजनीति आज ज्वाइन की है। आज से वो राजनीति में आ गई हैं और इसका ऐलान आज सोनू सूद और उनकी बहन दोनों ने मिलकर मोगा में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान किया है। सोनू सूद का कहना है कि किस पार्टी में जाएंगी ये भी अभी तय नहीं है। उन्होंने, हो सकता है तय भी हो, लेकिन उन्होंने बताया नहीं है इसके बारे में। हालांकि उन्होंने चरणजीत सिंह चन्नी से, पंजाब के मुख्यमंत्री से मुलाकात की है। उन्होंने ये भी कहा है कि जल्दी ही वो arvindkejriwal से भी मुलाकात करेंगे, सुखबीर सिंह बादल से भी, जो कि शिरोमणि अकाली दल के अध्यक्ष हैं, उनसे भी मुलाकात करेंगे। तो अपने ऑप्शंस उन्होंने सभी खुले रखे हुए हैं। अभी फ़िलहाल ये कह पाना ज़रा मुश्किल लग रहा है कि किस पॉलिटिकल पार्टी में उनकी बहन जा रही हैं। अपनी जो उनकी पॉलिटिकल एम्बिशंस हैं उनके बारे में भी उन्होंने कोई ख़ास खुलासा नहीं किया है। हालांकि उनका ये कहना है कि वो पॉलिटिकल पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं, लेकिन कब करेंगे ये इसके बारे में उन्होंने नहीं कहा है और उनका कहना है कि जल्दी ही वो इसके लिए काम करेंगे। आपको ये भी बता दें कि मालविका सूद सच्चर जो है, जो सोनू सूद की चैरिटी है, सूद चैरिटी फाउंडेशन, उसको आगे बढ़ा रही हैं और उसके काम को आगे बढ़ा रही हैं और हेल्थ सेक्टर में और एजुकेशन सेक्टर में ये चैरिटी जो है, ये फाउंडेशन काम कर रही है। ख़ासतौर पर जो डायलिसिस के मरीज़ हैं, जो किडनी के मरीज़ हैं, उनके लिए ये चैरिटी जो है काम कर रही है। तो उम्मीद करते हैं कि समाज सेवा भी इनकी जारी रहेगी और राजनीति में भी अब जब आएंगे तो कुछ नया लेकर आएंगे, पुराने ढर्रे की राजनीति को नहीं करेंगे। Arth Parkash TV की इस खास पेशकश पे अभी हम और भी खबरें आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले मुझे लगता है कि हमें एक ब्रेक लेना चाहिए।
एक बार फिर से Arth Parkash TV में आपका स्वागत है और ब्रेक के बाद हम पंचकूला की बात कर लेते हैं। पंचकूला में आज गोवंश को लेकर काफ़ी चर्चा रही। दरअसल पंचकूला से आप जानते हैं कि ज्ञानचंद गुप्ता, जो कि इस समय हरियाणा विधानसभा के स्पीकर हैं, वो वहाँ से विधायक हैं। तो आज ज्ञानचंद गुप्ता और इसके साथ साथ गोसेवा आयोग के अध्यक्ष श्रवण गर्ग और पंचकूला के मेयर कुलभूषण गोयल, ये सब आज सुखदर्शनपुर गांव में गए हुए थे, जहां पर माधव गौशाला है। वहां पर गोपाष्टमी उत्सव का आयोजन किया गया। उस आयोजन में ये गए थे वहां पर। तो निश्चित तौर पर इस अवसर पर गोवंश को लेकर ही बात होनी थी। गोवंश को बचाने के लिए भारतीय जनता पार्टी पूरी तरह से कमिटेड है और उसके लिए हर तरह के प्रयास किए जा रहे हैं, गौशालाएं खोली जा रही हैं। इस गौशाला में भी 700 से ज़्यादा इस वक्त गोवंश वहाँ पर मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद भी सड़कों पर गोवंश का मिलना और उनके, उनका आवारा घूमना जो है वो एक बहुत बड़ी समस्या इस समय न सिर्फ हरियाणा में बल्कि पूरे देश में बनी हुई है। और इस समस्या से निपटने के लिए अभी भी सरकार को काफ़ी दिक्कतें आ रही हैं, उनको जूझना पड़ रहा है। और लेकिन आज इस, इसको लेकर कई ऐलान वहाँ पर ज्ञानचंद गुप्ता की तरफ से किए गए। उन्होंने कहा कि न सिर्फ इस जो सुखदर्शनपुर की जो गौशाला है इसको बढ़ाया जाएगा, बल्कि एक गांव कोट में नंदीशाला बनेगी, रिहोड़ गांव में भी एक गौशाला बनाने का उन्होंने ऐलान किया है। जल्दी ही वहाँ पर भी बड़ी संख्या में जो गोवंश है उसको रखा जाएगा। लेकिन कब तक ये बनेगी इसके बारे में भी बात नहीं की है। हालांकि उनका ये भी कहना है कि उनका पूरा प्रयास रहेगा कि जो गौशालाएं हैं वो एक उद्योग की तरह काम करें और पूरी तरह से आत्मनिर्भर हों। न सिर्फ वहाँ पर गोवंश को रखा जाए बल्कि गोवंश के जो बाई प्रोडक्ट्स हैं जैसे गोमूत्र है या गोबर है, उसका भी जो है वो सदुपयोग किया जाए, उसका इंडस्ट्रियल यूज़ किया जाए। उनका ये भी कहना है कि घरों में अगर गोमूत्र और गोबर के उत्पाद जो है वो अगर रखे जाते हैं तो उससे एक पवित्रता आएगी और पूरा उनका प्रयास रहेगा कि इस तरह के उत्पाद बने। लेकिन ये कब होगा ये बहरहाल देखना होगा। लेकिन आज ये कार्यक्रम जरूर सुदर्शनपुर की माधव गौशाला में करवाया गया। और अब एक बार फिर से पंजाब की तरफ आते हैं। पंजाब में आज नो चलान डे मनाया गया और ये नो चलान डे लगभग लगातार मनाया जाता रहेगा। इस दिन हर रोज़ाना सड़कों के ऊपर 10 बजे से लेकर 12 बजे तक पुलिस कर्मचारी या ट्रैफिक कर्मचारी चालान नहीं करेंगे, बल्कि लोगों को रोकेंगे, उनको जागरूक करेंगे और उनको जागरूकता शपथ दिलाएंगे कि वो सड़क के नियमों का पालन करें। पंजाब में आपको बता दें कि सड़कों पे जो जो सड़क मौतों की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है। लगभग देश में सबसे ज़्यादा अगर कहा जाए तो शायद पंजाब में ही है। करीब करीब हर महीने करीब साढ़े तीन सौ से चार सौ मौतें जो है पंजाब की सड़कों पर होती हैं और अगर इसको साल का हम आंकड़ा लें तो ये आंकड़ा करीब करीब पाँच हज़ार के आसपास पहुंच जाता है। तो इसलिए काफ़ी गंभीर स्थिति है और अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग जो कि नए ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर बने हैं और वो पूरी मुस्तैदी के साथ काम कर रहे हैं, हर मुद्दे को लेकर काम कर रहे हैं जो भी उनके विभाग से जुड़ा हुआ है और इस पर भी अब उन, उनकी नज़र गई है। तो आज उन्होंने इस कार्यक्रम की शुरुआत की है, जलंधर से उन्होंने शुरुआत की और कोशिश उनकी है कि ये कार्यक्रम आगे चले और लोगों के अंदर जागरूकता बढ़े, ताकि सड़कों पर जो मौतें होती हैं, जो अकारण मौतें हो जाती हैं, जिनको बचाया जा सकता है, जो जो बेशकीमती ज़िंदगियां बचाई जा सकती हैं, उनको बचाया जा सके। तो ये थे राजा वड़िंग जो कि नो चलान डे की जिन्होंने वकालत की है। और इसके साथ साथ मधुमेह दिवस मनाया गया है। मधुमेह दिवस आप जानते हैं कि डायबिटीज़ इस वक्त भारत की सबसे बड़ी समस्या, स्वास्थ्य समस्या बन चुकी है। भारत आज अगर डायबिटिक पेशेंट्स के नंबर की अगर बात करें तो दुनिया में चीन के बाद शायद दूसरे नंबर पर है। चीन में करीब 10 परसेंट लोग जो हैं वो माने जाते हैं कि डायबिटिक हैं, लेकिन भारत में भी आठ प्रतिशत के आसपास लोग जो हैं वो डायबिटिक माने जाते हैं। और चंडीगढ़ में स्थिति और भी ख़राब है। चंडीगढ़ में जो पीजीआई की स्टडीज़ है, पीजीआई का कहना है कि करीब पंद्रह प्रतिशत लोग चंडीगढ़ में डायबिटीज़ से जो है वो ग्रस्त हैं। और ये जो आंकड़ा है वो पिछले एक साल में एक प्रतिशत बढ़ा है। पिछले साल ये चौदह प्रतिशत था, लेकिन अब ये पंद्रह प्रतिशत हो गया है। माना जा रहा है कि कोरोना की वजह से और कोरोना में जो लॉकडाउन लगा, लोग घरों में रहे, वर्क फ्रॉम होम होता रहा, उसकी वजह से भी ये बढ़ोतरी हुई है। और वैसे भी चंडीगढ़ में लाइफस्टाइल आप जानते हैं, चंडीगढ़ को एक समृद्ध शहर माना जाता है। यहाँ पर डाइट्स लोगों की बहुत गरिष्ठ डाइट्स हैं, काफ़ी हैवी डाइट्स यहाँ पर रहती हैं और ऐसी डाइट्स होती हैं जिसमें फाइबर कम होता है और ऐसे अवयव ज़्यादा होते हैं जिनकी वजह से डायबिटीज़ होने के चांसेस रहते हैं।
तो इस करके चंडीगढ़ में इसकी प्रेवलेंस जो है वो देश की एवरेज से भी कहीं ज़्यादा है। हालांकि पंजाब और हरियाणा में भी लगभग इतनी ही प्रेवलेंस है, लेकिन चंडीगढ़ के मुकाबले में दोनों स्थानों पर थोड़ी कम है। तो ये एक बहुत बड़ा हेल्थ इशू हमारे लिए बनने वाला है आने वाले टाइम में। और अगर हम एक्सपर्ट्स की बात को माने तो एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि भारत में 2045 तक करीब 13 करोड़ लोग जो हैं वो डायबिटिक हो जाएंगे। डायबिटिक आप जानते हैं कि डायबिटीज़ की वजह से कई तरह की कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। न सिर्फ डायबिटीज़ अपने आप में भले ही शायद इतना बड़ा मर्ज़ ना लगता हो, लेकिन इसकी वजह से जो दिक्कतें आती हैं वो सबको मालूम है। इसकी वजह से ब्रेन स्ट्रोक हो सकता है, किडनी की दिक्कतें आ सकती हैं, हार्ट अटैक हो सकता है और कई तरह की जो दिक्कतें हैं, जो कॉम्प्लिकेशंस वो डायबिटिक होने की वजह से हो सकती हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि डायबिटीज़ की ओर पूरा ध्यान दिया जाए, समय समय पर इसके लिए जांच करवाई जाए, खून की जांच करवाई जाए और डॉक्टर की सलाह ली जाए। उसके साथ ही अपनी डाइट और अपने लाइफस्टाइल को भी चेंज किया जाए। इसके साथ ही हम इस बुलेटिन को अब यहीं समाप्त करते हैं। आपको कल एक बार फिर से मिलेंगे ट्राई सिटी का खबरनामा के साथ। धन्यवाद।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।